सहारनपूर थाना जनपूरी पुलिसवारा ऐसी रट है कि फरजी घटना कने वाले एक अभ्यूत को किया ग्रपतार। सहारनपूर को ग्रपतार किया। अभ्यूत दरा अपने सायोग्यों के साथ रुपे एटने के लिए एसी डेट की फरजी घटना बनाकर जूटी डॉक्तरी कराकर जूटा मुकदमा पंजकृत कराया। अभ्यूत पर कारवाहिकर अभ्यूत को मानी न्याले के समक्ष पेस किया जा रहा है। मंदर्वियो रुशारनपुर हैदर अंतारी। उसके अधार पर जिससे धारा भढ़ जाए या दूसरे पक्षों में दौनव पक्षों के बीच में किसी तरह का समझाता हो जाए। उसको ध्यान रखते हुए फर्जी मेडिकल बनाए करते थे और उसी में हम इसको आज कोर्ट में प्रडूस कर रहे हैं। अभी पूश्टाच में जब इससे बात करी है फर्दल से तो उसमें पूश्टाच में कुछ हमें ऐसे साक्षे मिले हैं। कि अब वीडी शर्मा के संपर्ग में रहता था, वो वहाँ पे जब अमेर्जर्टी मेडिकल आफिसर के रूप में बैठते थे तो उनके द्वारा फर्दी मेडिकल कराए गए हैं। उसी साक्षों के अभी गहनता से चानबीन हो रही है। उनके साथ साथ कई और डॉक्टरों के भी नाम इसमें सामने आ रहे हैं। तो उनी साक्षों के अधार पर और जो हमारी जाच जो हम करेंगे कहलता है जो उसमें जो भी साक्षे सामने आएंगे उसी के अधार पर हम आगे इसमें गरफतारी करेंगे आपने बुलकुल सही कहा है, मैंने इससे पूछता जब करी, तो इसमें इसने बताया कि पिछले तीन साड़े तीन साल से डॉक्टरों के संपर्ग में था, और सतन इसके तोरा बताया गया कि 30-40 मेडिकल ने बनवाए गए हैं, इसके फोन से कुछ रिकॉर्डिंग्स मिली हैं उसका हम इस टाइम पर विशलेशन करा रहे हैं, उनको सुन रहे हैं, तो जैसे जैसे तक से सामने आएंगे, उन्हों केसे में भी कारवाई की जलीगे इसके पर विशलेशन करता है उस पार्टी पर जो मेडिकल बनना चाहती है, उसी के अधार पर इनका प्राइस फिक्स किया जाता था, वह सतन पचास से साथ हजार रुपे में मेडिकल बनता था, जिसमें इसका कमिशन कुछ पांच दस बंदा हजा कर रहता है